Namskar Dosto, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Exam Tablet में। दोस्तों, झारखंड में बीएससी नर्सिंग का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम इस साल 2024 में होने वाले हैं, तो यहाँ पे आपके ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं इस साल 2024 के, और इसके ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर भी आप इसे देख सकते हैं। इसका ऑफिशियल वेबसाइट है J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in और यहाँ पे आने के बाद इसके इम्पॉर्टेंट नोटिस वाले सेक्शन में आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी नर्सिंग बेसिक और पोस्ट बेसिक है, प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2024। दोस्तों, यहाँ पे जैसे ही आप व्यू पर क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएंगे और यहाँ पे आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जिस तरीके से एएनएम और जीएनएम में अदर स्टेट के कैंडिडेट को भी यहाँ पे अप्लाई करने का मौका दिया गया है, ठीक उसी तरीके से बीएससी नर्सिंग में भी अदर स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पे प्रायोरिटी मिलेगी जो स्थानीय निवासी हैं उनको यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाएगी, वैसे अभ्यर्थियों को जो झारखंड के स्थानीय निवासी हैं। और यहाँ पे उनके नामांकन के पश्चात जो सीटें बच जाएंगी उनको यहाँ पे सीटें बचने की स्थिति में जो सुपात्र अभ्यर्थी होंगे अलग स्टेट के, अदर स्टेट के, वे यहाँ पे काउंसलिंग कर पाएंगे और एडमिशन ले पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे भी आपके 50% के जो मैनेजमेंट के सीट हैं प्राइवेट कॉलेज के, तो यहाँ पे भी आपको एडमिशन पाने के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना ज़रूरी है और यहाँ पे पास होना यानी उत्तीर्ण होना भी अनिवार्य है। और यहाँ पे देखिए, प्रवेश परीक्षा की जो निर्धारित उत्तीर्णता है यह 40 परसेंटाइल है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ऑनलाइन जो स्टार्ट हो जाएंगे फॉर्म फिलअप, ये 24/8/2024 यानी 24 अगस्त 2024 से, यानी कल से इसका फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो इसका लास्ट डेट है ये 9 सितंबर 2024 है। अगर आप इसमें कुछ गलत करते हैं तो ऑनलाइन यहाँ पे एडिट कर पाएंगे और ये आप 10 सितंबर 2024 को एडिट कर पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे आपके जो एग्जामिनेशन डेट हैं बीएससी नर्सिंग के, बेसिक बीएससी नर्सिंग के, तो यहाँ पे आपको 21 सितंबर 2024 है शनिवार को, और यहाँ पे आपको पूर्वाह्न 10 बजे से लेकर अपराह्न 12:30 बजे तक आपके एग्जामिनेशन चलेंगे। और अगर बात करें पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की, तो आपके जो एग्जामिनेशन डेट है वो सेम है, लेकिन आपके जो एग्जामिनेशन टाइम है ये आपको 2 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक आपके एग्जामिनेशन चलेंगे। दोस्तों, अगर बात करें कि बीएससी नर्सिंग का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो देखिए एज आपको मिनिमम होनी चाहिए 17 इयर्स। यहाँ पे आपको मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे नहीं दिया गया है, यानी आपका सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आयु में क्या क्राइटेरिया है, कम से कम आपको 17 इयर्स होनी चाहिए। कब? ये 31 दिसंबर 2024 को। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आपको 10+2 पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से, साथ ही आपको इंग्लिश भी होना चाहिए और एग्रीगेट यानी टोटल आपको 45% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे और एक चीज़ क्या है कि बहुत सारे कैंडिडेट ये कंफ्यूजन में हैं कि क्या अपीयरिंग वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको लिखा हुआ है कि student appearing in 10+2 examination in science conducted by National Institute of Open School with 45% marks. तो दोस्तों देखिए जो आपके NIOS हैं यानी जो National Institute of Open School हैं, वहाँ से अगर आपने साइंस किया है तो वहाँ पे भी आपको 45% क्या होने चाहिए, मिनिमम आपको मार्क्स होने चाहिए 10+2 में। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिएगा कि आपको जो यहाँ पे देखिए अपेयरिंग वाले स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं अप्लाई कर पाएंगे? क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको 10+2 क्लास क्या है यहाँ पे लिखा हुआ है कि पास्ड होना चाहिए। और एक चीज़ आप ये वाला अपेयरिंग देखिएगा तो देखिए यहाँ पे अगर इस अपेयरिंग की बात करें तो आपको 45% मार्क्स कब होगा, ये 45% मार्क्स तब होगा जब आप यहाँ पे पास हो जाएंगे। तो ये भी आपको क्या है, ये यहाँ पे ये बताना चाह रहे हैं कि जो National Institute of Open School से 10+2 किए हैं साइंस में, उनको यहाँ पे कम से कम कितना होना चाहिए, 45% मार्क्स होने चाहिए। और यहाँ पे आपका क्या है, स्टूडेंट को मेडिकली फिट होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको क्या लिखा हुआ है कि प्रशिक्षण का जो अवधि है यानी जो आपका ट्रेनिंग का टाइम पीरियड है, उस दौरान आपको छात्रावास में रहने की क्या है, अनिवार्यता होगी, यानी आपको हॉस्टल में रहना ही पड़ेगा। आप हॉस्टल छोड़कर घर से आप बीएससी नर्सिंग यहाँ पे नहीं कर सकते हैं इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के थ्रू। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की क्या शैक्षणिक योग्यता है, तो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए आपको इंटरमीडिएट पास होना चाहिए 10+2 या फिर इक्विवेलेंट इसके पास होने चाहिए, या फिर 10+1 पास होना चाहिए अगर आपने 1986 से पहले आपने इंटरमीडिएट किया है तो। और उसके बाद देखिए आपको जीएनएम का कंप्लीट होना चाहिए कोर्स और साथ ही सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि आपके स्टेट नर्स जो रजिस्ट्रेशन काउंसिल है यानी जो आपके स्टेट के नर्सिंग काउंसिल है वहाँ से आपको रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो ये चीज़ें यहाँ पे क्राइटेरिया है।
पोस्ट बेसिक BSc Nursing की। और जो आपके BSc Nursing के जो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे ये 21 सितंबर को होंगे और एग्जामिनेशन सेंटर आपको हो सकते हैं रांची, धनबाद, पलामू, जमशेदपुर, दुमका और हजारीबाग। और यहाँ पे और एक चीज़ यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि अगर कुछ अपरिहार्य कुछ ऐसा कारण होगा जिससे अगर कुछ मुश्किल हुई या फिर कुछ भी कारण हुआ तो ये कुछ जो परीक्षा केंद्र हैं उसको हटाया भी जा सकता है। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। तो आप ये मान के चलिए कि आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर पढ़ सकते हैं ये कहाँ कहाँ पढ़ सकते हैं, रांची, धनबाद, पलामू, जमशेदपुर, दुमका और हज़ारीबाग। उसके बाद देखिए आपका जो एडमिट कार्ड है ये आप आपकी एग्जामिनेशन डेट से चार दिन पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट से आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक उसी तरीके से बीएससी के जो नर्सिंग के जो पोस्ट बेसिक BSc Nursing है वहाँ पे भी एग्जामिनेशन डेट से चार दिन पहले आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। और आपका जो पोस्ट बेसिक BSc Nursing में जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है ये आपका सिर्फ और सिर्फ रांची ज़िला में होगा। दोस्तों अगर एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो जो कैंडिडेट मेल हैं यानी मेल कैंडिडेट जो हैं वो अगर सामान्य वर्ग से बिलोंग करते हैं या फिर ईडब्ल्यूएस से या फिर B C one B C two से, तो उनको यहाँ पे फ़ी कितना लगेगा, नाइन हंड्रेड रुपीज़ लगेगा, चाहे BSc Nursing का बेसिक हो या फिर पोस्ट बेसिक हो। लेकिन अगर आप महिला हैं यानी आप फीमेल हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी को हो, तो यहाँ पे आपको कितना फ़ी लगेगा, चार सौ पचास रुपये फ़ी लगेगा BSc Nursing में भी और पोस्ट बेसिक BSc Nursing में। और जो मेल जो मेल अनुसूचित जाति से हैं और जो अनुसूचित जनजाति से हैं यानी जो मेल एससी एसटी से हैं उनको यहाँ पे फ़ी जो लगेगा सिर्फ यहाँ पे चार सौ पचास रुपये लगेंगे। और जो सामान्य वर्ग E W S, B C one, B C two से हैं उनको नाइन हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे जो कि मेल हैं। दिव्यांग जो कैंडिडेट हैं उनको कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें कि परीक्षा का स्तर आपको क्या रहने वाला है तो BSc Nursing के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आपको टोटल 150 क्वेश्चन रहेंगे, जैसे प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। आपको टेन प्लस टू स्तर के आपको केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी से आपको सवाल पूछे जाएंगे। 50-50 अंकों के आपके सवाल होंगे, यानी टोटल आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और डेढ़ सौ अंक होंगे। उसके बाद देखिए आपके जो पोस्ट बेसिक BSc Nursing के जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे यहाँ पे आपको टोटल कितने होंगे, टोटल यहाँ पे हंड्रेड आपको क्वेश्चन होंगे, जो कि ए ग्रेड का जो नर्सिंग का पाठ्यक्रम है, जो सिलेबस है ए ग्रेड नर्सिंग का, उस पर आधारित होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दी गई हैं। और दोस्तों अगर अभी कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके हमसे बात कर सकते हैं। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को Like करें, Share करें और अगर आप हमारे इस चैनल में नए व्यूअर हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।